Dear guys, aaj main aapka important jeevan parichay लेकर आया हूँ। यह जीवन परिचय हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यह जीवन परिचय गजानन माधव मुक्तिबोध का, इसका हम जीवन परिचय पढ़ेंगे। इसके बाद में प्रमुख रचनाएं, भाषा शैली पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले इसका जीवन परिचय। गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म मध्य प्रदेश के मुरैना जनपद के एक श्योपुर नामक कस्बे में तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह को हुआ। यानी कि गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म जो हुआ था वो मध्य प्रदेश जो राज्य है उसमें हुआ था। ठीक, और मुरैना जनपद है वहाँ पर श्योपुर नामक कस्बे में तेरह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह को हुआ था। ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट है। इसीलिए उसे कुलकर्णी के स्थान पर मुक्तिबोध कहलाने लगे। क्या? मुक्तिबोध कहलाने लगे कुलकर्णी के स्थान पर। ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट है। उनके पिता का नाम माधव मुक्तिबोध था। क्या था? माधव मुक्तिबोध। ठीक है, जो कि पुलिस इंस्पेक्टर थे। क्या थे? Police inspector. वे एक योग्य विद्यार्थी नहीं थे। कौन नहीं थे योग्य विद्यार्थी? गजानन माधव मुक्तिबोध। ठीक, यानी कि वो होशियार छात्र नहीं था। उन्नीस सौ तीस में, कब? उन्नीस सौ तीस में वे मिडिल की परीक्षा में असफल रहे। क्या रहे हैं? असफल। ठीक है, और उन्नीस सौ सैंतीस में प्रथम प्रयास में बीए की परीक्षा भी उत्तीर्ण नहीं कर सके। कौन सी? प्रथम बीए की परीक्षा भी वे उत्तीर्ण नहीं कर सके। ठीक है, उन्होंने सन उन्नीस सौ तिरपन में नागपुर विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। ठीक है, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में नागपुर जो विश्वविद्यालय वहाँ से उन्होंने एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की थी गजानन माधव मुक्तिबोध ने। ठीक है, सन उन्नीस सौ पैंतालीस में, कब? सन उन्नीस सौ पैंतालीस में हंस पत्रिका संपादकीय विभाग में स्थान पाया। कौन सी? हंस पत्रिका में। ठीक है, इसमें स्थान पाया। उन्नीस सौ अट्ठावन में मुक्तिबोध राजनांदगांव के दिग्विजय कॉलेज में प्राध्यापक के रूप में कार्य करने लगे। ठीक है, ग्यारह सितंबर, कब? ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ को दिल्ली में इस प्रगतिशील कवि का निधन हो गया। कब हुआ था? ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ को दिल्ली में। ठीक है, इस प्रगतिशील कवि का निधन हो गया। उसके बाद आती है प्रमुख रचनाएं। अब प्रमुख रचनाएं भी लिखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने लिख रखी है। मुक्तिबोध मुख्यतः कवि के रूप में प्रसिद्ध हुए, लेकिन उन्होंने आलोचना, कहानी एवं डायरी लेखन में भी सफलता प्राप्त की। यानी कि मुक्तिबोध कवि के रूप में तो प्रसिद्ध हुए ही, साथ में उन्होंने आलोचना, कहानी एवं डायरी लेखन में भी सफलता प्राप्त की। ठीक है, उसके बाद आता है तार सप्तक में संकलित सत्र कविता उन्नीस सौ तैंतालीस, चांद का मुँह टेढ़ा, भूरी भूरी खाक धूल। ठीक है, ये कविता संग्रह है। काठ का सपना और वी पात्र, ये कथा साहित्य में लिखना भूल गए, और एक साहित्य डायरी ये आलोचना है। ठीक है, तथा भारत इतिहास और संस्कृति क्या है? भारत इतिहास और संस्कृति आदि उनकी मुख्य अन्य रचनाएं हैं। क्या है? अन्य रचनाएं, ठीक है। परंतु इनकी कृति का आधार स्तंभ चांद का मुंह टेढ़ा है। क्या है? चांद का मुंह टेढ़ा, यानी कि इनकी कृति का आधार स्तंभ माना जाता है चांद का मुंह टेढ़ा, ठीक है। जिस, जिसमें कुल 28 कविताएं संकलित हैं। कितनी हैं? 28 कविताएं संकलित हैं जिसमें, ठीक है। उसके बाद आता है काव्यगत विशेषताएं, ठीक है। जैसे कि मुक्तिबोध की अधिकांश कविताएं छायावादी शिल्प लिए हुए हैं। क्या है? छायावादी शिल्प लिए हुए हैं मुक्तिबोध की अधिकांश कविताएं, ठीक है। लेकिन वे व्यक्तिगतता से सामाजिक की ओर प्रस्थान करते दिखाई देते हैं, ठीक है। उसके बाद मुक्तिबोध ने स्वयं अभावग्रस्त जीवन व्यतीत किया है और गरीबों को जीवन को निकट से देखा है। यानी कि मुक्तिबोध ने स्वयं अभावग्रस्त जीवन व्यतीत किया है और गरीबों को जीवन को निकट से देखा है, ठीक है। उसके बाद इसीलिए कवि अपनी कविताओं में जहां एक और शोषित वर्ग प्रति सहानुभूति व्यक्त करता है, क्या करता है? सहानुभूति, प्रति सहानुभूति व्यक्त करता है, लेकिन दूसरी ओर शोषितों को आर्थिक तथा सामाजिक, क्या है, आर्थिक और सामाजिक शोषण से मुक्त भी कराना चाहता है। क्या कराना चाहता है? मुक्त भी कराना चाहता है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम भाषा शैली पर। भाषा से लिखना भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है जीवन परिचय में। जैसे कि मैंने लिख रखे, आप ऐसे लिख सकते हैं। मुक्तिबोध ने साहित्यिक हिंदी भाषा प्रयोग किया है। कौन सी भाषा को? साहित्यिक हिंदी भाषा का प्रयोग किया है, ठीक है। उसके बाद है, यदि इसमें संस्कृत के, क्या है, संस्कृत के तत्सम प्रधान शब्द हैं, क्या है, तत्सम प्रधान शब्द है, तो अंग्रेजी, उर्दू का फारसी के शब्द भी हैं। क्या करें, यदि संस्कृत में तत्सम प्रधान शब्द है तो अंग्रेजी, उर्दू, फारसी के शब्द भी हैं, ठीक है। उसके बाद मुक्तिबोध अपने काव्य में उपमा, क्या है, उपमा, मानवीकरण, रूपक, उत्प्रेक्षा तथा अनुप्रास आदि अलंकारों को प्रयोग किया है। कौन कौन से, यानी कि मुक्तिबोध ने अपने काव्य में उपमा, मानवीकरण, रूपक, उत्प्रेक्षा तथा अनुप्रास आदि अलंकारों का भी प्रयोग किया है। यहाँ पर हमारा संक्षिप्त जीवन परिचय और भाषा शैली सब कंप्लीट हो जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को दो लाइक और चैनल को दो सब्सक्राइब, बगल में एक घंटी उसको प्रेस कर दो। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।